Okay, <clears throat> so hello friends, स्वागत है आप सभी का। आज की क्लास में हम डिस्कस क्या करने वाले हैं। सबसे पहली बात कि आ, मैंने इसके पहले एक वीडियो डाला था जिसको आपने देखा होगा और पेपर पैटर्न आपने देख लिया होगा कि पेपर का पैटर्न कैसे रहने वाला है। आज की क्लास में मैंने क्या किया है कि मैंने आप लोगों के लिए एक ब्लू प्रिंट यहाँ पर आपके सामने रखा है। साथ ही साथ हम जो सेकंड पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपको मेंस के लिए अप्रोच कैसे करना है और आपको मैं ये बता सकूँ कि मेंस में सबसे ज़्यादा वेटेज किस चीज़ का है। ठीक है, तो आप में से बहुत सारे लोग हैं जो अभी इस चीज़ पर पड़े होंगे कि प्री क्लियर होगा या नहीं होगा, और कुछ लोग ऐसे हैं जो कि समझदारी का परिचय दे रहे होंगे और उन्हें पता है कि या तो इस बार होगा या नेक्स्ट टाइम होगा, होना ही है, और उन्होंने मेंस की तैयारी स्टार्ट कर दी और मेंस के पैटर्न में भी कोई बदलाव नहीं है, मतलब यही पैटर्न है। <coughs> ओके, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर सारे पेपर्स तो नहीं, पर मैंने यहाँ पर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ पेपर रखे हैं, क्योंकि जो लास्ट वाला पेपर है वो आपका ऐसे है, सेकंड लास्ट पेपर आपका हिंदी है। तो यहाँ पर चार पेपर्स का मैंने ब्लूप्रिंट आपके सामने दे दिया है और फिर इन ब्लूप्रिंट्स के बाद हम देखेंगे कि आपको अपनी अप्रोच कैसे रखना है। तो यहाँ पर वी एस ए का मतलब है वेरी शॉर्ट आंसर, एस ए का मतलब है शॉर्ट आंसर और एल ए का मतलब है लॉन्ग आंसर। मैं पेपर वन की बात करता हूँ। पेपर वन आपको पता है दो सेक्शन में होगा, तो यहाँ पर मैंने कोशिश की है कि सेक्शन ड्राइव किए जाएं और इसी तरीके से पेपर वन तो इसी तरीके से होगा जिसमें आपको हिस्ट्री के साथ डील करना पड़ेगा। पेपर वन में ही आपका दूसरा सेक्शन जो होगा वो ज्योग्राफी का होगा, जिसमें आप ज्योग्राफी के साथ डील करेंगे। यस, अब आप जब सेक्शन वन ओपन करेंगे तो इसमें पहला question, second question, third question, fourth question और फिफ्थ क्वेश्चन, पांच क्वेश्चंस रहेंगे। इनके अंदर आपको तीन मिलेंगे वेरी शॉर्ट आंसर। तो आपको यहाँ पर दिख रहे हैं ये तीन तीन मार्क्स वाले ये वेरी शॉर्ट आंसर हैं। इसमें आपको एक एक लाइन लिखनी है, मतलब नियर अबाउट टेन वर्ड्स लिखने हैं। यस, इसी क्वेश्चन में दो आपके शॉर्ट आंसर रहेंगे जो आपके फाइव मार्क्स के होंगे और इसमें आपको फाइव लाइंस के आसपास लिखनी है। और इसी क्वेश्चन में आपका एक लॉन्ग आंसर का सेक्शन रहेगा जो ग्यारह मार्क्स का होगा और इसमें आपको ट्वेंटी लाइंस लिखनी है। तो आपको क्लियर हुआ कि पेपर वन के जब पहला सेक्शन आप ओपन करेंगे तो इस तरीके से हिस्ट्री में वो लोग एक क्वेश्चन के अंदर आपको तीन वेरी शॉर्ट, दो शॉर्ट और एक लॉन्ग लेकर चलेंगे। सेम यही काम वो लोग क्वेश्चन टू पर करेंगे, यही काम क्वेश्चन थ्री में होगा, यही काम क्वेश्चन फोर में होगा और यही काम क्वेश्चन फाइव में होगा। अब मुझे क्या लगता है, ठीक है, कि आखिरकार ये क्वेश्चन कैसे डिसाइड होंगे, तो दो चीज़ें हो सकती हैं। एक तो वो हो सकता है कि इसमें आपका एमपी का हिस्ट्री ले लें, यस, और इंडिया का हिस्ट्री ले लें। साथ ही साथ जब हम इनकी तैयारी करेंगे तो हम syllabus के अकॉर्डिंग चलेंगे। अच्छा, syllabus के अकॉर्डिंग जब चलेंगे तो हम syllabus के अकॉर्डिंग ये सब डिस्कस नहीं करेंगे। हम syllabus में ये डिस्कस करेंगे कि इस इस पॉइंट पर कैसे वेरी शॉर्ट आंसर बन सकता है, कैसे शॉर्ट आंसर बन सकता है और कैसे लॉन्ग आंसर बन सकता है। लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि हो सकता है कि क्वेश्चन वन आपको एंशिएंट से दे दें, क्वेश्चन टू आपको मेडिवल से दे दें, क्वेश्चन थ्री आपको मॉडर्न से दे दें, क्वेश्चन फोर आपको एमपी से दे दें, क्वेश्चन फाइव आपको जो इंडिपेंडेंस स्ट्रगल है उससे दे दें। तो इस तरीके से ये डिस्क्रिप्शन है MPPSC का। इसमें अभी तक ना तो mppsc ने कुछ जारी किया है, ना ही mppsc ने बताया है कि किस तरीके से वो डिवाइड करेगा। हाँ, उसने syllabus दिया है, हम syllabus के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन स्टार्ट कर देंगे एक दो वीडियो के बाद। अगर कोई भी आपको डाउट हो तो वो तो यहाँ पर मिलते ही है, कमेंट सेक्शन भी ओपन है। नाउ तो paper one section A history, section B geography. एक सेक्शन में पांच क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन के अंदर तीन शॉर्ट, दो आ, तीन वेरी शॉर्ट, दो शॉर्ट और एक लॉन्ग आंसर। क्वेश्चन टू के अंदर भी सेम यही pattern रहेगा, क्वेश्चन थ्री के अंदर भी यही। इसके बाद सेक्शन बी, तो <clears throat> मैंने क्या किया, यहाँ पर पूरा दिख नहीं रहा होगा, मैं सिंपल बता देता हूँ। जैसे कि <clears throat> paper one है, इसमें सेक्शन वन सेक्शन वन आपका हिस्ट्री का है, एक क्वेश्चन में तीन वेरी शॉर्ट, दो शॉर्ट और एक लॉन्ग। तो आपको ये समझ आता है कि वेरी शॉर्ट वाले हैं, फिर शॉर्ट वाले हैं और फिर लॉन्ग वाले हैं। अभी एक बार pattern देखने के बाद लास्ट में मैं ये डिस्कस करूंगा कि आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है और सबसे बढ़िया अप्रोच क्या हो सकती है अगर आपको टॉप फिफ्टी या टॉप हंड्रेड में जगह बनानी है। ठीक है, ओके। मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि टॉप फाइव टॉप टेन में आप आ सकते हैं, वो आपकी मेहनत है और ऊपर वाले का आशीर्वाद है। पेपर वन पर चलते हैं। पेपर वन में ही सेकंड सेक्शन जो आएगा वो ज्योग्राफी का आएगा। ज्योग्राफी में भी आपको सेम यही pattern फॉलो करना है, बिल्कुल और कुछ एक्स्ट्रा नहीं दिया गया है। तो आपको एक ब्लूप्रिंट समझ आ रहा है, ये पूरा ब्लूप्रिंट पर है कि ज्योग्राफी में भी पहला क्वेश्चन जो होगा उसमें तीन आपको शॉर्ट आंसर दिए जाएंगे जो तीन तीन मार्क्स के होंगे, दो आपके ओके वेरी शॉर्ट के बाद शॉर्ट आंसर। यहाँ पर वेरी शॉर्ट बोल, यहाँ पर शॉर्ट बोल दिया मैंने, please begging pardon. Very short answer आपके क्वेश्चन वन में ज्योग्राफी में तीन मार्क्स, देन शॉर्ट आंसर और देन लॉन्ग आंसर. इसी तरीके से पांच क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, तो ये एक ब्लूप्रिंट आपको मिल गया। ये ब्लूप्रिंट आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए, क्योंकि जब आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, प्रैक्टिस तो आप लास्ट में करेंगे जब प्रैक्टिस सेशन शुरू होंगे किसी कोचिंग क्लास के पेपर्स वगैरह लेकर, लेकिन अभी आप दिमाग में ये तैयारी रखें कि इस तरीके से क्वेश्चन मुझे मिलने वाले हैं। अच्छा, इसमें अच्छी बात क्या है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर मैंने दो सेगमेंट बांट रखे हैं। एक मैंने एम एम दिख रहा होगा जिसे मैंने कहा है मैक्सिमम मार्क्स, और हम यहाँ पर देखकर चलेंगे कि मैक्सिमम मार्क्स के अलावा जो एग्जामिनर है, जो चेकर है, वो आपकी जो कॉपी चेक कर रहा है, वो चेकर आखिरकार किस तरीके से आपको मार्क्स देगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं उठाता हूँ किसी एक सेक्शन को, मैं उठा लेता हूँ। जैसे <clears throat> यहाँ पर मैं कहता हूँ कि ज्योग्राफी वाला सेक्शन ही मैंने उठा लिया। ज्योग्राफी वाले सेक्शन में आप देख पा रहे हैं कि आपको कितने वेरी शॉर्ट आंसर मिल रहे हैं। एक क्वेश्चन में आपको तीन वेरी शॉर्ट आंसर मिल रहे हैं। एक क्वेश्चन में आपको तीन वेरी शॉर्ट आंसर मिल रहे हैं। मतलब इस तरीके से पाँच क्वेश्चंस हैं तो इसके अंदर आपको 15 वेरी शॉर्ट आंसर मिलेंगे। ध्यान से इस कैलकुलेशन को समझना। 15 वेरी शॉर्ट आंसर है। अगर 15 वेरी शॉर्ट आंसर हैं और हर एक क्वेश्चन में आपको 3 मार्क्स मिलने हैं, मतलब आप 45 मार्क्स, ये मैं आउट ऑफ 150 बात कर रहा हूँ, 150 में से 45 मार्क्स ऐसे हैं आपके पास जो आप 150 वर्ड्स लिखकर गेन कर सकते हैं। ध्यान देना, 150 वर्ड क्यों? क्योंकि 15 क्वेश्चन है, हर एक क्वेश्चन में आपको नियर अबाउट 10 शब्द लिखने हैं, 10 वर्ड्स लिखने हैं। तो एक जगह आप वेरी शॉर्ट में 150 वर्ड्स लिखकर किसी एक सेक्शन में 45 नंबर लेकर आ रहे हैं। इसी को डबल कर दीजिए तो पूरा पेपर हो जाएगा। मतलब पेपर वन में आप 300 वर्ड्स लिखकर 90 नंबर लेकर आ सकते हैं। आगे चलते हैं, आगे का कैलकुलेशन क्या कहता है। ये तो हो गया वेरी शॉर्ट का। अब अगर मैं यहाँ पर शॉर्ट की बात करता हूँ, यहाँ पर मैं शॉर्ट आंसर की बात करता हूँ। शॉर्ट आंसर में कितने क्वेश्चंस होंगे आपके? शॉर्ट आंसर में एक सेक्शन की मैं बात कर रहा हूँ, एक सेक्शन में 10। अगर मैं सिर्फ ज्योग्राफी वाले सेक्शन को कंसीडर करूँ तो सिर्फ ज्योग्राफी में कितने आ, ऐसे क्वेश्चंस होंगे शॉर्ट आंसर वाले? शॉर्ट क्वेश्चंस आपके 10 होंगे और हर एक में आपको 50 वर्ड्स लिखने हैं। यस, हर एक में आपको 50 वर्ड्स लिखने हैं और हर एक में 50 वर्ड्स लिखने हैं। मतलब एक सेक्शन में आप जब 500 वर्ड्स लिखेंगे तब आपको इसमें से कितने मार्क्स मिलेंगे? ओके, यहां पर 45 तक ठीक है। जब आप 500 वर्ड्स लिखेंगे तब यहां पर आपको 50 मार्क्स मिल रहे हैं। आपको कैलकुलेशन समझ आ रहा है ना भाई? मैंने क्या कहा, मैंने एक मिनट, हाँ, मैंने ये कहा आपसे कि जो वेरी शॉर्ट आंसर हैं, वेरी शॉर्ट आंसर एक सेक्शन, मैं यहाँ पर सेक्शन बी ले लेता हूँ। एक सेक्शन में आपके वेरी शॉर्ट आंसर कितने हैं? आपके वेरी शॉर्ट आंसर हैं 15। मतलब ऐसे 15 क्वेश्चन हैं जो आपको एक एक लाइन में खत्म करने हैं।
अच्छा, अगर मैं वर्ड्स की बात करूं इन 15 क्वेश्चन के, तो 15 क्वेश्चन के वर्ड्स की बात है, मतलब 10 वर्ड में आपको एक आंसर लिखना है और इस तरीके से आपको 150 वर्ड्स लिखने हैं। अब अगर मैं मार्क्स की बात करता हूं तो इन 15 क्वेश्चन में आपको थ्री थ्री मार्क्स मिलने हैं, मतलब 150 वर्ड लिखकर आपको 45 मार्क्स मिल जाने। ये अभी मैं मैक्सिमम मार्क्स की बात कर रहा हूँ। लेकिन जब हम शॉर्ट आंसर पर आते हैं तो शॉर्ट आंसर का कैलकुलेशन क्या कहता है? शॉर्ट आंसर का कैलकुलेशन कहता है कि भाई एक सेक्शन में आपको 10 क्वेश्चन दिए जाएंगे, ये हैं आपके 10 क्वेश्चन। हर एक क्वेश्चन में आपको 50 वर्ड्स लिखने हैं, मतलब 5 लाइनें लिखनी हैं। तो 50 वर्ड्स लिखने हैं, मतलब आपको शॉर्ट आंसर के लिए 500 वर्ड्स लिखने हैं। और ये तो हो गई वर्ड की बात। अब अगर मैं मार्क्स की बात देखता हूं तो शॉर्ट आंसर के लिए आपको आयोग दे रहा है 5 मार्क्स, मतलब आपने यहां पर 50 मार्क्स के लिए 500 वर्ड्स लिखे। तो आपको ये डिफरेंस समझ आ रहा है कि यहां पर आप 45 मार्क्स गेन कर रहे हैं 150 वर्ड्स लिखकर, यहां पर 50 मार्क्स गेन कर रहे हैं आप एक सेक्शन में 50 मार्क्स गेन कर रहे हैं 500 वर्ड लिखकर। तो आप बताइए <coughs> कि आपके लिए ज़्यादा पॉसिबिलिटी किस में है? ज़्यादा पॉसिबिलिटी है शॉर्ट आंसर में, वेरी शॉर्ट आंसर में। तो इसलिए डे वन से आपको अपने कंसेप्ट इस बात को लेकर दिमाग में पढ़ने हैं कि अगर ये बात वेरी शॉर्ट आंसर में पूछ ली जाए तो मैं कैसे लिखूंगा या मैं कैसे लिखूंगी। जब हम प्रिपरेशन करेंगे, ठीक है, उस समय तो हम देखेंगे कि हम बेस्ट वे में कैसे लिख सकते हैं, ठीक। अब आ जाते हैं हम लॉन्ग आंसर की तरफ। देखिए लॉन्ग आंसर का क्या कैलकुलेशन है, ध्यान से समझना, ये जो कैलकुलेशन बता रहा हूँ। लॉन्ग आंसर में हम आते हैं, आपको पूरे क्वेश्चन में, पूरे पेपर में, मतलब एक सेक्शन की बात कर रहा हूँ, पूरे सेक्शन में आपको 5 लॉन्ग आंसर मिलेंगे, हर एक क्वेश्चन में एक लॉन्ग आंसर। तो ये है 5 लॉन्ग आंसर। इसके लिए आपको वर्ड्स कितने लिखने हैं, पहले वर्ड्स पर जाते हैं। तो वर्ड्स आपको कितने लिखने हैं, एक लॉन्ग आंसर के लिए 200 वर्ड्स लिखने हैं। यस, पहले वर्ड्स को देख लेते हैं, मतलब कि यहां पर आपको 1000 वर्ड्स लिखने हैं। मार्क्स पर आ जाते हैं, हर एक क्वेश्चन आपका 11 मार्क्स का है। तो इस तरीके से आपको लॉन्ग आंसर में हर 1000 वर्ड में 55 मार्क्स मिल रहे हैं। अब आप देख रहे हैं यहां पर 10 मार्क्स एड ऑन हो रहे हैं। अगर मैं कंपेयर करूं वेरी शॉर्ट और लॉन्ग आंसर को कंपेयर करूं तो यहां पर 10 मार्क्स ऐड हो रहे हैं, लेकिन जो वर्ड लिमिट है, वर्ड लिमिट आपकी नियर अबाउट 7 टाइम्स बढ़ जाती है, 7 गुना बढ़ जाती है, जबकि मार्क्स सिर्फ 10 बढ़ रहे हैं। यस, ओके। तो आपके लिए विन विन की सिचुएशन जो हो सकती है वो वेरी शॉर्ट आंसर दे सकते हैं, ठीक। तो यही मैं बताना चाह रहा था कि जो वेरी शॉर्ट आंसर है, very short answers are very essential for getting a good score in MPPSC।
अब ये कैसे करना है वो हम syllabus के अकॉर्डिंग आगे चलेंगे। तो I hope कि ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब यहाँ पर सेकेंड पॉइंट पर आ जाता हूँ मैं। सेकेंड पॉइंट में मैंने एक एजम्पशन लगाया है कि आखिरकार एग्जामिनर आपको ज़्यादा से ज़्यादा कितने मार्क्स दे सकता है। तो मेरा ये मानना है कि <clears throat> हर तीन मार्क्स के क्वेश्चन के लिए ज़्यादा से ज़्यादा एग्जामिनर आपको दो मार्क्स देगा या 1.5 देगा, इससे कम तो नहीं कर सकता है। अगर आपने पूरा आंसर लिखा है तो या तो 1.5 या फिर 2 देगा, ज़्यादा से ज़्यादा वो तीन भी दे सकता है। मैं यहाँ पर ये मानकर चलता हूँ कि थ्री में से टू मिल रहा है, मतलब यहाँ पर आप ज़्यादा से ज़्यादा कितना स्कोर कर सकते हैं, 45 का टू बाई थ्री कीजिए, ठीक है। 45 का टू बाई थ्री मतलब यहाँ पर आप 30 मार्क्स लेकर आ सकते हैं अगर आपने वेरी शॉर्ट आंसर अच्छे से प्रिपेयर किए। अब मैं कहता हूँ आपने शॉर्ट आंसर अच्छे से प्रिपेयर किए तो 10 में से ज़्यादा से ज़्यादा वो कितने मार्क्स दे सकता है, 10 में से ज़्यादा से ज़्यादा वो कितने मार्क्स दे सकता है, सॉरी शॉर्ट आंसर में पाँच में से वो ज़्यादा से ज़्यादा कितने मार्क्स देगा, तीन दे सकता है, यस, तो ज़्यादा से ज़्यादा तीन दे सकता है, या बहुत ही हद है तो वो चार मार्क्स दे देगा, फाइव आउट ऑफ फाइव तो रेयर टू रेयरेस्ट कंडीशन है, ठीक, ओके। तो मैं ये मानकर चलता हूँ कि थ्री बाय फाइव, तो इस फिफ्टी का जब आप थ्री बाय फाइव करेंगे तो आप देखेंगे कि ये भी आपका नियर अबाउट कितना आ जाएगा, थर्टी मार्क्स। तो ये आपको समझ आ रहा है कि <coughs> ये सेकंड कैलकुलेशन है, फाइन, कि जब आप प्रैक्टिकली जाते हैं कि आप एक्सपेक्ट कितने मार्क्स कर रहे हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपने 150 वर्ड्स अगर अच्छे से लिखे तो उतने ही मार्क्स आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं जितने यहाँ पर 500 वर्ड्स आपने बहुत अच्छे से लिखे। अब 11 मार्कर पर आ जाते हैं। 11 मार्कर में वो 11 में से 11 दे दे, 10 दे दे, 9 दे दे, ये तो बहुत रेयर है, ठीक है। वो 8 या 7 देगा। मैं अपनी तरफ से ये मानकर चलता हूं कि हम अपनी तरफ से बहुत अच्छा लिखते हैं और कम से कम मार्क्स एक्सपेक्ट करते हैं, तो 7 मार्क्स। 7 मार्क्स मतलब हमें यहां पर 55 मार्क्स में से 35 मार्क्स। तो मैं आपको क्या बताना चाहता हूं, मैं आपको यही डिफरेंस बताना चाहता हूं कि वेरी शॉर्ट के लिए आप 150 वर्ड्स के लिए अगर अच्छे से मेहनत कर रहे हैं तो इसमें आप वेरी शॉर्ट को अगर फोकस कर कर चलेंगे तो उतने ही मार्क्स ला सकते हैं जितने लॉन्ग आंसर के लिए आप प्रिपेयर करेंगे। 1000 वर्ड्स आप लिखेंगे और इतने मार्क्स आपको। तो यहाँ पर नियर अबाउट जितना डेढ़ सौ शब्द लिखने में आपको मिल रहा है उतना ही 1000 शब्द मिलने में, लिखने में पर मिल रहा है। तो ये आपको डिफरेंस समझ आया जो इसके पीछे की मैं साइकोलॉजी की बात कर रहा हूँ। अच्छा, ये इवेल्युएशन आप में से बहुतों ने कर किया होगा, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ मैंने कुछ बड़ी चीज़ आपको बताई है, बट ये इवेल्युएशन करना जरूरी है, जिन्होंने नहीं किया है वो प्लीज़ करें। तो यहाँ पर हमने क्या-क्या देख लिया एक बार जल्दी से देखते हैं। मैंने पेपर वन का आपको फॉर्मेट बता दिया। पेपर वन का एक ब्लूप्रिंट इस तरीके से रहेगा, सेक्शन वन और सेक्शन टू में मैंने फिर एक सेक्शन को लेकर बताया कि किस तरीके से आप मैक्सिमम मार्क्स और एक्सपेक्टेड मार्क्स के बीच कैलकुलेशन कर सकते हैं। ये रहा पूरा कैलकुलेशन और इस कैलकुलेशन का कंक्लूजन क्या निकलता है ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। इसी तरीके से पेपर टू का भी मैंने ब्लूप्रिंट यहाँ बना दिया है। पेपर टू में भी सेम वही सेक्शंस रहेंगे। पेपर टू में जब पेपर टू में जब आप जाएंगे तो यहाँ पर भी सेक्शन वन जो है ये आपका पॉलिटी का होगा। पॉलिटी में भी आप सेम वही पैटर्न लेकर चलेंगे जो आप पेपर वन पे, पेपर वन में लेकर चल रहे थे। <coughs> सेक्शन बी भी इसका वैसा ही है जैसे पेपर वन का है, और यहाँ पर आपके दो सब्जेक्ट इंक्लूड होंगे जो कि इकोनॉमी और सोशियोलॉजी। ठीक है, सोशियोलॉजी का कुछ पोर्शन आपको पॉलिटी में देखने को मिल सकता है क्योंकि सोशियोलॉजी कहीं ना कहीं पॉलिटी से ड्रिवन है। ठीक है, तो उसमें क्या एक्सपेक्टेड है ये हम अपने प्रिपरेशन के टाइम देखेंगे। अभी आप ये समझिए कि सेक्शन बी जो आपका है वो इकोनॉमी और सोशियोलॉजी पर बेस होगा। फिर उसके बाद यहाँ से सेम वही पैटर्न है, कोई चेंजेस नहीं है। तो पेपर वन और पेपर टू सेम यही ब्लूप्रिंट रहेगा। पेपर थ्री का ब्लूप्रिंट थोड़ा सा चेंज है। यहाँ पर पेपर थ्री आपको दिख रहा होगा, इसे मैंने पोर्शन वाइज भी बांट दिया है। पेपर थ्री पर आ जाते हैं। पेपर थ्री साइंस और साइंस एंड टेक्नोलॉजी का है और इसमें स्पेशल ये है कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी में उन्होंने दो सेक्शन नहीं बांटे हैं, सेक्शन ए सेक्शन बी, ऐसे दो सेक्शन नहीं बांटे हैं, पूरा सिंगल सेक्शन रख दिया है। और वहां पर सेक्शन ए में क्वेश्चन वन टू फाइव और सेक्शन बी में वन टू फाइव होते थे, यहाँ पर सीधे उन्होंने वन टू टेन कर दिए, बाकी सब सेम है, कुछ भी अलग नहीं है। बिल्कुल आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी के जैसे यहाँ पर क्वेश्चन वन है सेम वही पैटर्न मिल जाएगा, क्वेश्चन टू वही मिल जाएगा, three four five six seven eight nine और टेन, ये सारा का सारा पोर्शन एज इट इज रहेगा। यहां पर भी वही कैलकुलेशन है जो आपको इसके पहले मैंने कैलकुलेशंस बताए। मतलब पेपर वन आपका हिस्ट्री ज्योग्राफी, पेपर टू आपका पॉलिटी और इकोनॉमी और सोशियोलॉजी, पेपर थ्री आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी। इन तीनों में कुछ भी अलग नहीं है, सब में सेम ही चीज फॉलो हो रही है। और तीनों में जो वेरी शॉर्ट आंसर है, वेरी शॉर्ट आंसर आपका ब्रह्मास्त्र है। क्यों ब्रह्मास्त्र है मैंने ऊपर बता दिया। कई बार बच्चे क्या करते हैं, जो लोग जिनका फर्स्ट टाइम है उन्हें पता नहीं होता है और ये सारी कैलकुलेशंस एक एक्सपीरियंस के बाद आते हैं। यस, पेपर फोर का ब्लूप्रिंट भी मैंने रख दिया है, फाइव और सिक्स का मैंने नहीं रखा है। पेपर फोर का ब्लूप्रिंट कैसा होगा, इसमें आ, मुझे टॉपिक्स अभी स्पेसिफाई नहीं है, पर ये एथिक्स का है, ये क्वेश्चन पेपर आपका एथिक्स का है। एथिक्स में आपके जो वेरी शॉर्ट आंसर है ना, वेरी शॉर्ट आंसर आपके दो मार्क्स के हैं। अभी तक वेरी शॉर्ट आंसर बाकियों में <clears throat> बाकियों में तीन मार्क्स के थे। यहाँ पर वेरी शॉर्ट आंसर का नंबर कम कर दिया है और लॉन्ग आंसर का नंबर इसने बढ़ा दिया है। वेरी शॉर्ट आंसर यहाँ पर पहले तीन थे, यहाँ पर इन्होंने पांच कर दिया है। तो इसे ध्यान से देख लेना ब्लूप्रिंट को। यहाँ पर आपके पांच वेरी शॉर्ट आंसर होंगे जो कि दो दो मार्क्स के होंगे। ऊपर कितने के थे? तीन के। यस, ओके। ऊपर कितने थे? तीन। और हर एक हर एक क्वेश्चन आपका थ्री मार्क्स का था। यहाँ पर पांच क्वेश्चन इन्होंने कर दिया है, दो दो मार्क्स के कर दिए। ठीक, शॉर्ट आंसर आपके दो ही रहने दिए हैं। शॉर्ट आंसर ऊपर भी दो थे, बाकी सेक्शंस में भी यहाँ पर भी दो मिलेंगे और एक लॉन्ग आंसर मिलेगा। मतलब एथिक्स में आपका जो वेरी शॉर्ट आंसर वाला पोर्शन है उसमें इन्होंने दो क्वेश्चन एड ऑन किए हैं और वेरी शॉर्ट में एक मार्क्स आपका कम किया, मतलब पर क्वेश्चन आपके दो मार्क्स। जब आप इसका क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकालेंगे और इस तरीके से एक कॉमन आइडिया निकालेंगे तो अगेन आप देखेंगे कि यहां पर भी वेरी शॉर्ट आंसर ये आपका डिसाइडिंग फैक्टर है। ठीक है, ये आपका डिसाइडिंग फैक्टर है। अच्छा, एथिक्स में एक चेंज और है, क्वेश्चन वन से लेकर क्वेश्चन फोर तक ये आपका सेम पैटर्न का रहेगा। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन वन से लेकर क्वेश्चन फोर तक, टू थ्री फोर ये जो हैं ये आपके एज इट इज रहेंगे। क्वेश्चन फाइव आपका रहेगा केस स्टडी पर। तो ये जो आपका केस स्टडी पर रहेगा इसमें दो केस स्टडी आएंगी जो कि आपकी ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स की होंगी। तो ये दो केस स्टडी क्लियर है, फाइन। मैं फिर से एक बार रिवाइज कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने हिंदी और ऐसे के ब्लूप्रिंट नहीं बनाए हैं, वो लोग आप देख सकते हैं। अगर आप कहेंगे तो मैं आपको आइडिया दे दूंगा या अलग से एक वीडियो बना दूंगा, कमेंट सेक्शन में आप बता दीजिएगा। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। <clears throat> हर एक paper one, paper one, paper two, paper three, इन तीनों में आपके हाफ हाफ दो सेक्शन रहेंगे। पेपर थ्री में एक एक्सेप्शन ये है कि इसमें अलग अलग सेक्शन ना कर कर वन से लेकर टेन तक क्वेश्चन दे दिए। एक सेक्शन का ब्लूप्रिंट मैंने आपको बताया कि किस तरीके से जो वेरी शॉर्ट आंसर हैं, वेरी शॉर्ट आंसर आपके पंद्रह रहेंगे, हर एक के मार्क्स रहेंगे तीन, इस तरीके से 45 मैक्सिमम मार्क्स होते हैं। इन पंद्रह क्वेश्चंस को आपको एक एक वर्ड में लिखना, एक एक लाइन में लिखना है, मतलब टेन वर्ड्स, मतलब 150 वर्ड्स, तो 150 वर्ड्स आपके 45 मार्क्स के लिए दिए गए हैं। फिर उसके बाद आ जाता है शॉर्ट आंसर। शॉर्ट आंसर आपके टेन रहेंगे पूरे एक सेक्शन में, जो कि आपके <clears throat> पाँच पाँच मार्क्स के हैं।
इसमें आपको 50 नंबर दिए जाएंगे और जो शॉर्ट आंसर है वो आपको 50 वर्ड्स में लिखने हैं, मतलब 500 वर्ड्स के आपको 50 मार्क्स शॉर्ट आंसर दे रहा है। लॉन्ग आंसर आपको 1000 वर्ड के 1000 वर्ड के 55 मार्क्स दे रहा है। तो आपको क्लियर हो गया, आपको सबसे ज़्यादा फोकस रहना है वेरी शॉर्ट आंसर पर। अब आंसर लिखने का बेस्ट तरीका क्या होता है, किसी टॉपिक को पढ़कर हम किस तरीके से उसे फ्रेम करें। तो जितने भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं उन्हें मैं कुछ एक बातें बता दूं जो हमारे साथ तैयारी करना चाहते हैं। वो सबसे पहले तो ना छोटी-छोटी डायरी ले लें। डायरी मतलब ज़्यादा छोटी भी नहीं, आ, एक मिनट, हाँ, इस तरीके से, जैसे आपने इतनी बड़ी अगर डायरी ले ली इस तरीके से जहां पर आप लिख सकें। तो इन डायरीज में क्या है कि आप बहुत छोटे-छोटे पॉइंट पर यहाँ से लिखना शुरू कर देंगे। और अगर आप हमारी क्लास को फॉलो कर रहे हैं तो जो थ्योरी है, थ्योरी नहीं, सिर्फ यहाँ पर पॉइंट बनाते चलेंगे। कैसे पॉइंट बनाते चलेंगे, जैसे मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ। फॉर एग्जांपल हमने मेडिवल हिस्ट्री पढ़ा। मेडिवल हिस्ट्री में अगर हमने तुगलक डायनेस्टी पढ़ी, ठीक है, तो तुगलक डायनेस्टी में हमें पता है कि तुगलक डायनेस्टी का जो फाउंडर था गयासुद्दीन तुगलक था, ठीक है। इसने खिलजी डायनेस्टी के इसने खिलजी डायनेस्टी के लास्ट रूलर को मारा, ठीक। गयासुद्दीन तुगलक से जुड़ी हुई चीजें कि ये सिपह सालार था, इसे गाजी मलिक कहा जाता था। अब पूरी कहानी मैं आपको बताऊंगा, आप सिर्फ इस तरीके से लिखेंगे गाजी मलिक। फिर इसके बाद आ गया मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक के आने पर सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल जिन हिस्टोरियन ने बताया उसमें इब्न बतूता थे जो मोरक्को से आए थे, बरूनी थे जिन्होंने बहुत ज़्यादा गालियां दी थी मोहम्मद बिन तुगलक को, और इसी तरीके से बदायूनी थे जिन्होंने कहा था कि इसके मरने पर सम्राट को जनता से और जनता को सम्राट से फ्रीडम मिल गई। इसके बाद हम चलेंगे एमबीटी ने क्या काम किए, तो उसने जैसे कॉइन बनाए या दिल्ली से ट्रांसफ़र की अपनी कैपिटल देवगिरी। तो ये चीज़ें जब आपको पता होती है ना, ये चीज़ें लिखने में आसान होती हैं और इस तरीके से आप देखेंगे तो एक पेज या दो पेज में आपका पूरा Khilji dynasty sorry Tughlaq dynasty आ जाएगा। अब अगर मैं बोलता हूं कि मेडिवल हिस्ट्री में आप दिल्ली सल्तनत पढ़ते हैं और मान लीजिए कि अगर आपकी एक डायनेस्टी दो पेज में आ रही है आगे पीछे, तो दिल्ली सल्तनत में आप स्लेव से शुरू करते हैं, स्लेव, खिलजी, तुगलक, सैयद और लोधी, तो ये पांच हैं। आगे पीछे का दो पेज, मैं कहता हूं दो और मिला लीजिए इसमें, मतलब चार पेज, फाइन, आगे पीछे के दो पेज, और इस तरीके से आपका दस पेज में दिल्ली सल्तनत खत्म हो गया। तो इससे क्या है कि आपको रिवीजन करने में आसानी होती है और जब हम पेपर लिखने जाते हैं तो ज़्यादा अच्छे से हम ड्राफ्टिंग कर पाते हैं। ड्राफ्टिंग वगैरह हम पढ़ाई के टाइम पर सीखेंगे। ओके, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर कोई डाउट हो तो आप बिल्कुल मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिए। अगर एफर्ट समझ आ रहा हो, कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन ओपन है। साथ ही साथ अगर आप हमारे एफर्ट को सपोर्ट करना चाहते हैं तो बिल्कुल कमेंट सेक्शन में एक सपोर्टिव लिंक है। Thank you, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।